हेलो फ्रेंट्स वालकम बेक टो माई चैनल कैसे भाई मस्त रो चिल रो एकदम तो मैं आपको दिखा तो अपनी या ब्लैक जर्मन शैफर्ड जो वन मन्त कंसीव हो गया आज 18 तारीक हो गया तो मज़ा वन मन्त कंप्लीट हो गया है 18 को मेडिंग कराई थी तो वन मन्त कंप्लीट हो गया अब आपको क्या-क्या सिस्टम नजर आएंगे आपकी फीमेल में जिसे आप एक थोड़ा आइडेंटिफाइब कर सकते हो आपकी फीमेल कंसीव है या नहें चलो आपको दिखादो अपनी चार्ली ब्लैक जर्मन शैफ जा पर चार्ली और चार्ली एक तो आपके ईक के और चार्ली ऐंर्ट कोईटा लिखूयों एक तो दूसरा आपका जो और लेटिक की पर जेड़िए और conceive नहीं होती है तो आपको अभी भी चेक कर लिजे शुरू में आप यहां हाथ लगाओगे तो आपके उगलिया अंदर की तरफ चली जाएंगी तो यहां से आप आइडिया लगा सकते हो कि आपकी female conceive है या नहीं दूसरा point यह हो गया है ठीक है तीसरा point आपको बताता हूँ जो निपल्स होते है निपल्स के color change हो जाते है हलके यह देख रहे हलका साग ऐसे गोरा पंसा होने लग जाता है clean होने लग जाता है यह देखी हलके हलकी pink type की पढ़ने लग जाती है यह देखी हलके हलके different हो गया side के color से तो यह पिंग-pink type का light color होने लग जाता है तीसरा point यह हो गया है चोथा ही हो गया है जो bathroom वाले जिगए होती है वरजाईना उहां पर आपको जो वरजाईना होती है वो swally रहती है थोड़ी इसका ही मतलब आप identify कर सकते हो conceive है और प्लस टेल के पास white clear का discharge लगा हुआ होता है hearts रहता है यहां पर बाल इस चीद से आप एक idea लगा सकते हो कि आपकी female conceive है तो यह भी फिलाल थोड़े system से पेट भी heavy नहीं हुआ है बट अभी चारली काफी रिलेक्स रहने लगे ही देख रही कितने अराम से लेट रही है चारली ए चारली तो यह अपनी black German shepherd है आज एकम चारली तो चारली के अभी health भी अच्छी होती जा रही है तो आपको idea हो गया होगा जो मैंने आपको system बताएं से कि आपकी female आप कैसे identify कर सकते हो कि आपकी female conceive है या नहीं चलो thank you so much watching my video take care and bye bye